नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सा योग है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सी तिथि है, कौन सा मुहूर्त है, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा, ये सब बताएंगे विस्तार से। बारह राशियों के भी बारे में बताऊंगा कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसको राजनीतिक लाभ होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यात से धन लाभ मिलेगा, किसको सोने चांदी के व्यापार से लाभ मिलेगा, किसको भूमि भवन खरीदना है, किसको गाड़ी खरीदना है, ये सारी बात बताऊंगा। और किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में आपको बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 14 December 2023, दिन है गुरुवार। सूर्योदय होगा सुबह सात बज के पाँच मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को पाँच बज के पच्चीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह आठ बज के तीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को छह बजकर अड़तीस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा धनु राशि में, शुक्ल पक्ष, द्वितीय तिथि है और मूल नक्षत्र है, गंड योग है। और आज का जो शुभ मुहूर्त है वह ग्यारह बज के चौवन मिनट से लेकर बारह बज के छत्तीस मिनट तक है। राहु काल है दोपहर एक बज के तैंतीस मिनट से लेकर के दोपहर दो बज के पचास मिनट तक रहेगा। दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में कोई कार्य नहीं करना है। दिशाशूल में जब भी आप देखते हैं तो लोग क्या करते हैं कि यात्रा कर लेते हैं, कोई महत्वपूर्ण कार्य के लिए यात्रा करते हैं जो यात्रा शुभ नहीं होता। तो आपको क्या करना है कि पूर्व निर्धारित है कि नहीं यात्रा करनी करनी है तो शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपका यात्रा सुख सुखद हो जाएगा। कई बार अनिवार्य होता है, अपरिहार्य हो जाता है। राहु काल में कोई भी कार्य आप मत करिए और शुभ मुहूर्त में कोई भी जैसे नया कार्य, नया व्यापार अगर करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज चूंकि चंद्रमा धनु राशि में है तो आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है। अपनी एनर्जी को कॉन्सेंट्रेट करिए और अपने एक लक्ष्य पर लग जाइए। आज बड़ा, जितना बड़ा टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करेंगे उतनी बड़ी सफलता मिलेगी। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः। यह जो महामंत्र है देवगुरु बृहस्पति का है।
यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह खराब है और बृहस्पति ग्रह के नाते आपको सफलता नहीं मिल रही है और आपकी प्रतिष्ठा में दिक्कत आ रही है, आपका एकाग्रता नहीं हो रही है, आपको यश पद प्रतिष्ठा के लेकर दिक्कत हो रही है, हेल्थ वेल्थ को लेकर दिक्कत हो रही है, तो आप इस महामंत्र का जप करिए, पीले रंग का वस्त्र धारण करिए और हल्दी का माला बनवाइए और इस मंत्र को कम से कम एक माला प्रत्येक बृहस्पतिवार के दिन करिए, आपके लिए लाभप्रद रहेगा। यदि बृहस्पति ग्रह के नाते आपका दाम्पत्य जीवन खराब है, पत्नी की हेल्थ को लेकर के दिक्कत हो रही है, विवाह नहीं हो रहा है, तो यह मंत्र आपके लिए रामबाण सिद्ध होगा। अगर इस मंत्र का जप करते हैं तो विवाह में होने वाली समस्या समाप्त हो जाएगी। और जो विवाहित है उनका दाम्पत्य जीवन खराब है, इस मंत्र का जप करें, आपके दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा। अब हम बात करेंगे बारह राशियों के बारे में कि आज किसको आर्थिक लाभ होगा, किसका व्यापार बढ़ेगा, किसको न्यायालय से धन लाभ होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन उच्च पद प्राप्त करेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइन से धन लाभ मिलेगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है, सारी बात बताऊंगा। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज आपको आर्थिक लाभ होते हुए दिख रहा, आर्थिक पक्ष आपका बड़ा मजबूत होगा। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा होगा तो आपको विजयश्री मिलेगी और न्यायालय से आज आपका मान सम्मान बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, संतान से मन प्रसन्न रहेगा, संततियों के जो कर्म होंगे बड़े अच्छे होंगे, उनके कार्य क्षेत्र को देख करके आप खुश रहेंगे, आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा। आज आपकी पदोन्नत होने की संभावना बन रही है। थोड़ा सा पिता से आज वैचारिक मतभेद हो सकता है। भाग्य को लेकर के आज का दिन बहुत अच्छा है। भाग्य के द्वारा आज आपका सारा कार्य संपन्न होगा। भाग्य आपके पक्ष में है। पिता के द्वारा सहयोग मिलेगा, पुराने मित्र मिलेंगे, रुका हुआ धन मिलेगा और प्रॉपर्टी को लेकर के जो विवाद चल रहा होगा वो समाप्त होगा। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना है, सूर्यदेव की आराधना करें। सूर्यदेव को क्या करें कि तांबे के पात्र से उसमें एक लोटा जल ले लीजिए और उसमें केसर डालिए और गुड़ चावल को लाल रंग में रंग लीजिए, लाल पुष्प डालिए, ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र से सूर्य को जलाभिषेक करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए सर्वोत्तम है। नया व्यापार शुरू करने का अवसर मिलेगा, व्यापारिक स्थिति मजबूत होगी और व्यापारिक संबंधों में सुधार आएगा। पत्नी की स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है, इसलिए पत्नी के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। शुभ कार्यों में ज्यादा धन खर्च होने की संभावना बन रही है। निर्माण कार्य हो सकता है, वैवाहिक कार्य हो सकता है, जिसके नाते धन खर्च होने की संभावना बन रही है। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है और जो आपकी आर्थिक स्थिति है बहुत अच्छा चल रहा है, उसके लिए समय आपका अच्छा है, धन की स्थिति मजबूत होगी।
आज आपका जो बहुत दिन से रुका हुआ धन है, जो मिल नहीं रहा है, वो धन मिलेगा, डूबा हुआ धन प्राप्त होगा और कई तरह की परेशानियां हैं वो समाप्त होगा। मित्रों की संख्या में वृद्धि होगी, गुप्त शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी होगी और आपके सामने चुनौतियां आ सकती हैं। सावधानी क्या बरतनी है, मध्यम मार्ग अपनाना आपके लिए श्रेष्ठ कर रहेगा। उपाय क्या करना है, भगवान भोलेनाथ की आराधना करिए, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक नौ, शुभ रंग आसमानी, लक मीटर सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको देखना है कि आप बहुत माइक्रो लेवल पर किसी बिंदु को सोचते हैं, तो जब माइक्रो लेवल पर आप नेगेटिव थॉट में जाते हैं तो परेशान हो जाते हैं। इसलिए नेगेटिव थॉट से बचें, पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें। चारों तरफ से धन लाभ होने का समय आ गया है। आपकी जो परेशानियां हैं दूर होंगी और माता-पिता का सुख मिलेगा, पत्नी का सुख मिलेगा। यदि आप लेखक हैं, साहित्यकार हैं, तो उससे धन प्राप्ति की संभावना बन रही है। सरकारी नौकरी का प्रबल योग बन रहा है, सरकार से धन लाभ होगा। विदेश यात्रा कर सकते हैं, रियल इस्टेट में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। नए सहयोग से बड़ा कार्य संपन्न होगा। कोई नया व्यक्ति मिलेगा जिसके सहयोग करने से आपकी माली हालत, व्यापारिक स्थिति और परिवार में जो नए तरह की परेशानियां सब समाप्त होगा और आप उत्तरोत्तर प्रगति करेंगे। सावधानी क्या बरतनी है, वाद विवाद से बचना है। उपाय क्या करना है, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करिए, हरी वस्तु का दान करिए, गाय को रोटी गुड़ खिलाना आपके लिए हितप्रद रहेगा। शुभ अंक आठ, शुभ रंग हरा, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आपको अचानक बड़ी चिंता हो सकती है, छोटी-छोटी बात को लेकर परेशान हो सकते हैं। चंद्रमा मन का कारक है, तो आप पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहिए। जो आपके अंदर विजन है, आइडिया है, उसको इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है और उसको अपने नए आइडिया से, नए विजन से धन की स्थिति अच्छी होगी और आपकी परेशानियां दूर होंगी। संतान सुख प्राप्त होते हुए दिख रहा है। नौकरी को, पत्नी को नौकरी मिल सकती है और नौकरी जो आपकी चल रही है उसमें पदोन्नत हो सकती है और कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, नकारात्मक सोच से बचें। उपाय क्या करना, चंद्रमा की आराधना करिए, सफेद वस्तु का दान करिए और क्या करिए कि जो गरीब लोग हैं उनको दूध या दही खिलाइए, अच्छा रहेगा, या खीर पूड़ी खिलाइए। शुभ अंक के साथ शुभ रंग सफेद, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको भूमि, भवन और वाहन का सुख मिलेगा। संततियों के सुख से मन प्रसन्न रहेगा। आज आपको ऋण से मुक्ति मिलेगी और एक्सपोर्ट इंपोर्ट के द्वारा धन लाभ मिलेगा। व्यापार से लाभ होगा। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। निर्माण का कार्य हो सकता है। नौकरी में पदोन्नत का भी योग बन रहा है। आज आपका स्थानांतरण भी हो सकता है। नए तरह के कार्य करेंगे। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। रोग और शत्रु परास्त होंगे। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, आलस्य का परित्याग करिए और अपॉर्चुनिटी जो मिल रही है उस अवसर का लाभ उठाइए।
सावधानी क्या बरतनी, अपनी भाषा पर संयम बरतें। उपाय क्या करना, लाल वस्तु का दान करें और गाय को गुड़ और पूड़ी जरूर खिलावें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि की जातक हैं, आज अपने आलस्य को छोड़कर अपने कर्म करने का समय आ गया है। जितना मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा लाभ मिलेगा, माता पिता का आशीर्वाद मिलेगा, नए व्यापार शुरू करने के अवसर मिलेंगे, नया घर खरीद सकते हैं। आज का दिन आपके लिए सर्वोत्तम है। कई परेशानियां आपकी समाप्त होंगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, पत्नी को नौकरी मिलेगी, दाम्पत्य जीवन उत्तम रहेगा, नया वाहन खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, शेयर और ट्रेडिंग से धन लाभ मिलते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या व्रत नहीं है, अपने समय की कीमत को समझें। उपाय क्या करना, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करिए, गंग गणपतये नमः, भालचंद्राय नमः, विकटाय नमः, इस मंत्र का जप करिए, पंचमेवा की खीर से हवन करिए। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपको अपने वाणी पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। लेखन कार्य और साहित्य से धन की स्थिति आपकी मजबूत होगी। नया घर बनवाने का अवसर मिलेगा। अगर आप कोई जमीन इत्यादि खरीदना चाहते हैं, उसका प्रबल योग बन रहा है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से घर में खुशियों का माहौल रहेगा। नौकरी में पदोन्नत का योग बन रहा है। विदेश यात्रा करने का अवसर मिलेगा। आयात निर्यात से धन मिलेगा। व्यापारिक की स्थिति मजबूत होगी। नए तरह के कार्य होंगे जिससे मन आपका प्रसन्न रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, विवादों से बचें। उपाय क्या करना, भगवान भोलेनाथ की आराधना करिए, सफेद वस्तु या दूध से बनी चीजों का दान करिए। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है ग्रीन, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि आपको गुस्सा बहुत आता है, तो गुस्से पर नियंत्रण करिए। चल अचल संपत्ति से लाभ होगा। नए प्रकार के कार्य शुरू करने के अवसर मिलेंगे और उससे आपको धन लाभ होते हुए दिख रहा है। अगर आप कोई नौकरी इत्यादि कर रहे हैं तो उसमें पदोन्नत होने की संभावना बन रही है। पत्नी से थोड़ा वैचारिक रूप से अनबन हो सकता है, मतभेद हो सकता है। पत्नी को सरकारी नौकरी मिल सकती है। पत्नी की हेल्थ को लेकर के आपको टेंशन रहेगा। बच्चों का सुख मिलेगा, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। ध्यान रखना है कि कोई भी विवादित वस्तु का खरीद फरोख्त न करें, विवादों से बचें। सावधानी क्या बरतनी है, स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की पूजा करना आपके लिए अच्छा रहेगा। लाल वस्त्र का दान करना हितकर रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सुर्ख लाल, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि आप बहुत सेंसिटिव हैं। छोटी छोटी बातें आपको खराब लगती है, दूसरों से अपेक्षा बहुत बड़े लेवल पर पाल लेते हैं, तो जिसके नाते आप दुखी रहते हैं। तो जितनी कम अपेक्षा रखेंगे उतना कम दुख होगा। यश पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। संतान सुख और पत्नी का सुख मिलते हुए दिख रहा है। संततियों से प्रेम बढ़ेगा। सरकारी नौकरी और प्रमोशन का योग बन रहा है। माली हालत अच्छी होगी। विदेश जाने का योग बन रहा है। विदेश से धन लाभ भी होगा। पत्नी का सुख मिलेगा।
और माता पिता का सुख मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में पूंजी निवेश करते हैं तो थोड़ा सा सचेत रहिए। और शिक्षा के क्षेत्र से लाभ मिलेगा और सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट का आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकते हैं, उससे आपकी माली हालत अच्छी होगी। सावधानी क्या बरतनी है? दिल की बजाय दिमाग से निर्णय लें। उपाय क्या करना है? गाय को खिचड़ी और दाल भरी पूड़ी खिलाइए, बंदरों को केला खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है हल्का पिंक, लक मीटर है छः, हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि की जातक हैं, आज आपकी समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, मान सम्मान बढ़ेगा और पत्नी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है। प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के थोड़ा सा सचेत रहें, किसी से लेन देन न करें, स्ट्रेंजर से कोई डील न करें, नहीं तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। जो पुराने भूमि भवन है उससे आपको धन लाभ मिलेगा, सुख मिलेगा। नए व्यापार से धन लाभ आने का भी योग बन रहा है। रुका हुआ धन मिल सकता है। कंस्ट्रक्शन और माइंस से धन लाभ मिलने की संभावना बन रही है। यदि आप पेट्रोलियम, गैस, ईंधन के लिए व्यापार करने की प्लान कर रहे हैं तो आपके लिए हितप्रद रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना? शनिदेव की आराधना करें। शनिवार को शनि मंदिर में जाकर सरसों के तेल का दीपक जलावें, काली वस्तु का दान करें और कौवे को रोटी खिलाइए। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि की जातक हैं, आज आप जितना परिश्रम करेंगे उससे ज़्यादा धन आपको मिलेगा। तो परिश्रम करिए, धन लाभ होने की संभावना बन रही है। घर खरीदने का अवसर मिलेगा, वाहन खरीद सकते हैं। पिता के आशीर्वाद से बहुत सारे जो रुके हुए कार्य हैं वो संपन्न होंगे। विदेश जाने का अवसर मिलेगा। समय बेहद उत्तम है, परेशानियां दूर होंगी, बच्चों की प्रगति से मन प्रसन्न रहेगा। स्ट्रेंजर से कोई डील ना करें, नहीं तो भारी नुकसान हो सकता है। इंडस्ट्री इत्यादि लगाने की जो आप प्लान कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी। स्टार्टअप इत्यादि खोलने का समय आ गया है, उसको आप खोल सकते हैं, आपके लिए बढ़िया रहेगा। नए तरह के कार्य होंगे, नए तरह के कार्यों से धन लाभ मिलेगा और माता पिता का सुख मिलेगा। तेज गति की गाड़ी चलाने से बचें, सरकार से धन लाभ होते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतें? अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है? हनुमान जी की आराधना करें और शनिवार को क्या करें कि नुकीली वस्तुएं या लोहे की चीज़ें खरीद फरोख्त न करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। और तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है भूरा, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक है, आज आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, परिश्रम से धन लाभ होगा, सरकार और राजनीति से लाभ होने का योग बन रहा है। सरकार में उच्च पद मिलेगा, नेतृत्व करने की क्षमता बढ़ेगी, संतान और माता पिता का सहयोग मिलेगा और इनका सुख प्राप्त होने की संभावना बन रही है। आय के नए संसाधन मिलेंगे। आज का दिन आपके लिए सर्वोत्तम है। कई तरह की जो परेशानियां चली आ रही बहुत दिन से समाप्त होगा। आपके रोग और कर्जे समाप्त होंगे।
विरोधी परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे, पांडित्य कर में रुचि बढ़ेगी, आध्यात्मिक विकास होगा। कैसे आध्यात्मिक गुरु के मिलने से आज आपका मन प्रफुल्लित रहेगा और एजुकेशन के फील्ड में कुछ बड़ा कर सकते हैं। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, भगवान विष्णु जी की आराधना करिए, माता लक्ष्मी जी की आराधना करिए, ओम श्रीम श्री नमः इस मंत्र का जप करिए। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो और आपका सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा प्राप्त हो। आपका जन्मदिन आपके लिए मनोरथ पूर्ण करने वाला दिन हो। आप जो भी प्लान करते हैं, योजनाएं बनाते हैं, आपकी भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपका मनोरथ पूर्ण हो। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है पाँच और आज है चौदह तारीख, तो चौदह तारीख का भी मूलांक होता है पाँच। तो पाँच, चौदह और तेईस तिथि की जो जन्मे जातक होता है उनका मूलांक होता है पाँच। पाँच नंबर देखा जाए तो इस वर्ष के लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है। जो बहुत दिन से प्रॉपर्टी को लेकर के दिक्कत आ रही है, प्रॉपर्टी बना सकते हैं, परेशानियां दूर होंगी, महिला मित्र का सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन उत्तम होगा, शादी विवाह अपनी मर्जी से करेंगे और पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, माता पिता का सुख मिलेगा और नए तरह के कार्य मिलेंगे। अगर नया व्यापार करना चाहो तो उसमें आपको अपार सफलता मिलेगी। देखा जाता है वर्ष आपके लिए चतुर्दिक विकास के लिए जाना जाएगा। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए स्वर्णिम है। माली हालत अच्छी होगी, महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे, अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, राजनीति में बड़ी सफलता मिलेगी, ग्रंथकार हो सकते हैं, साहित्यकार हो सकते हैं, पत्रकारिता के क्षेत्र में बड़ी प्रगति होगी। पुनः जुलाई से लेकर दिसंबर तक का समय और उत्तम है, स्वर्णिम है। उत्तरोत्तर विकास, प्रगति और आपकी मनोरथ पूर्ण होंगे और प्रयासरत कार्यों में बड़ी सफलता प्राप्त होते हुए दिख रही थी। देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए ऐतिहासिक हो सकता है, उपलब्धियों के लिए हो सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें, गुस्सा न करें, कोई चीज कल पर न टालें। उपाय क्या करना है, उपाय आपको ये करना है कि भगवान सूर्यदेव की आराधना करना है और गाय को पूरे वर्ष रोटी और गुड़ खिलाना है। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको नौकरी के लिए बताएंगे कि नौकरी आपको कैसे प्राप्त होगी और आपका दाम्पत्य जीवन कैसे अच्छा रहेगा और आपको संतान नहीं हो रहा तो उसके लिए क्या उपाय करें। तीन तीन मुद्दों पर आज हम आपसे बात करेंगे। तो आज है दिन गुरुवार। तो यदि आपकी कुंडली में एक पाँच नौ में अगर बृहस्पति बैठा है और बृहस्पति ग्रह के नाते शादी क्या होता है कि संतान होने में दिक्कत हो रही है, संतान कंसीव नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है कि इक्कीस बृहस्पतिवार व्रत रहना है और आपको गुरुदेव की मंत्र का जप करना है। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, इस मंत्र का जप करना है, कम से कम चौबीस बार एक माला करना है और पीली वस्तु का दान करना है। यदि लगता है कि आपकी शादी नहीं हो रही है, शादी होने में दिक्कत हो रही है, तो आप क्या करें कि अपने दरवाजे पर एक केले का पौधा लगाइए और केले को चने का दाल, चावल, गुड़ से जलाभिषेक करिए और उसकी सात बार परिक्रमा करके और पीला वस्त्र वहां दान करिए और दान करते प्रणाम करिए। आप देखेंगे कि कम से कम इक्कीस बृहस्पतिवार ऐसा करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। और यदि आपकी मैरिड लाइफ खराब है, दाम्पत्य जीवन आपका ठीक नहीं हो रहा है, नौकरी नहीं लग रही है, उसके लिए आपको क्या करना है कि अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति कहीं भी बैठा हो और उसके नाते आपको दिक्कत हो रही है, तो आप क्या करें कि बृहस्पति के मंत्रों का जप करिए और गुरु माता को प्रत्येक बृहस्पतिवार के दिन पीले रंग का कोई वस्त्र दान करिए या पीला फल दान करिए, जैसे केला हो गया, सेब हो गया, आम हो गया, या क्या करिए कि बूंदी की लड्डू है दान करिए। आप देखेंगे कि आपके लिए पूरा ये रामबाण सिद्ध होगा और उत्तरोत्तर आपकी प्रगति होगी, विकास होगा, तो आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। तो इस उपाय को अगर आप करते हैं तो आपके लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। आप देखते रहे News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।